हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ Sterling Silver ज्वेलरी को साफ़ करने का और घर पर ही एकदम नए जैसा बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका शेयर करने वाली हूँ। वैसे तो Sterling Silver ज्वेलरी जल्दी से काली नहीं पड़ती, वैसी की वैसी ही रहती है, लेकिन जो चेन होती है वो काली पड़ जाती है। आप उसे पहने या ना पहने, रखे रखे भी वो काली हो जाती है। मेरे पास तीन Sterling Silver चेन है जो काली पड़ चुकी हैं, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इन्हें साफ़ करने का बहुत ही आसान सा तरीका। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बोल लेंगे और साथ में एल्युमिनियम फॉइल लेंगे और उसे इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे और फिर बोल में लगा देंगे। आप स्टील की कटोरी भी ले सकते हैं, उसमें एल्युमिनियम फॉइल लगा सकते हैं। तो बेसिकली हमें एक तरह से एल्युमिनियम फॉइल की एक कटोरी बनानी है। और अब इसमें एक चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे और फिर जो भी ज्वेलरी आपको साफ़ करनी है उसे बीच में डाल देंगे और ऊपर से हम तेज़ गर्म पानी डालेंगे। तो अभी इसे पाँच मिनट के लिए हम ऐसे ही रहने देंगे। एक बार हम चम्मच से इसे मिक्स कर देंगे। अगर आपकी ज्वेलरी ज़्यादा मैली है तो आप थोड़ा सा बेकिंग सोडा और डाल सकते हैं और इसी प्रोसेस को दो बार कर सकते हैं। तो अभी इसमें मैं थोड़ा सा बेकिंग सोडा और डालूँगी क्योंकि चेन काफ़ी मैली है, तो आधा चम्मच मैंने बेकिंग सोडा और डाल दिया है। तो अब इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। दस मिनट हो चुके हैं, तो अभी चेन को निकाल कर हम साफ़ पानी में डालेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पानी कितना मैला हो गया है, तो चेन बिल्कुल साफ़ हो चुकी है। तो अभी इनको पानी में से धोकर हम किसी भी ड्राई कपड़े से, सॉफ्ट कपड़े से पोंछ लेंगे। तो इस तरह से आप Sterling Silver की ज्वेलरी को घर पर ही साफ़ कर सकते हैं। आप इस तरीके से Sterling Silver को साफ़ करके ज़रूर देखें। अगर आपको Sterling Silver साफ़ करने का ये तरीका अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो लीजिए, सारी चेन अच्छे से साफ़ हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं सारी मैल निकल गई है। Thank you for watching my video. मिलती हूँ एक और नए वीडियो के साथ बहुत ही जल्दी।